नमस्कार बहुत स्वागत है आपका देख रहे हैं आज का खास जो तिश्जराहट के आपके साथ मैं हूँ आपका संतोश संतोशी दिनांग एक अगस्त से लेकर के 31 अगस्त तक आपके लिए ग्रह क्या सौगात ले आएं हैं इसी की चर्चा करने उपस्थित हुआ हूँ आप चार राशी वालों के लिए क्या उपाय रहेगा पूरे माह को शुप करने के लिए इसकी जानकारी हम आपको देंगे सुरवात आए करे हम लेकिन आपको बता दे खास तोर पर ग्रहों की स्थती क्या है जिसे आप स्क्रीन पर भी यहाँ देख सकते हैं तो ग्रहों की स्थती हम आपको एक बार जानकारी दे दे कि एक अगस्त को जब सुर्योदय होगा तो उस दौरान ग्रही इस्थतियां आप सब के लिए क्या कुछ लेकर के आई है अगस्त एक तारिख यह जानना अनिवार है ग्रहों की स्थती के विशे में तो नोट कर लीजेगा करक लगन का उदय चार नंबर का लगने रहेगा और दुतिया भाव में मंगल बुधुशुक्र रहेंगे सेंग राशी के चतुर्थ में केतु और चंद्रमा दसमी राशी अर्था सब्तम भाव में मकर के शनी कुम्भ राशी में ब्रहश्पति राहो मेश राशी में रहेंगे और चंद्रमा का जो नक्षत्र रहेगा वो उत्तराशाड़ा का तृतिये चरण चल रहा होगा जब सुर्योदय होगा इनी ग्रोहों के आधार पर आपको पूरा परिणाम प्राप्त हो रहा है तो आई अब सिंग राशी के विशे में बताते हैं कि आपके लिए पूरा जो समय है महीना भर ये कैसा भी बितने वाला है बात करें अगर हम सिंग राशी की तो इस्थति सुर्य चुकी करक में हैं पंदरह तारिख तक इसके बाद सोलख की आसपास में ये सिंग हमें प्रवेश करेंगे इस्थति ठीक रहेगी वैसे सिक्षा के मामले में कोई बहुत जादा दिक्कत नहीं है पढ़ाई अच्छी चलती रहेगी सिक्षा में जो दिक्कत रही होगी वो बलकी दूर होगी दिनांग आठ ग्यारह चब्विस और तीस तारिख शुब होगी ब्यापार की बात करें तो बिजनस में हर कदम पर आपके लिए सकारात मकता रहेगी बिजनस आप आगे लेकर के चल रहे हैं बिजनस में गती बढ़ जाएगी आउसर अच्छे मिलेंगे ब्यापार का बोलबाला रहेगा रिस्क लिया जा सकता है जिरांक 5, 12, 26 और 29 तारिक शुब होंगे सिंग राश अगस्त महीना प्राइवेट सेक्टर कुछ बड़े अनकूल फल मिल रहे हैं कुछ अच्छा और बड़ा करेंगे आप प्राइवेट सेक्टर वालों को नई नवकुरी की संभावना आए अब और तलाशने की आवश्यक्ता है मित्र साथ देंगे 16-17 के बाद बाहर से आपको अनेक अवसर भी प्राप्त होंगे 18 और 20 तारिख कोई दोश्त दोखा दे सकता है सरकारी छित्र में सिंग राशी वालों को 16-17 के बाद विशेश लाब है उसके पहले तक संघर्ष बढ़ेगा और काम में मन नहीं लगेगा अगस्त महिना, सिंग राशी, दामपत्य जीवन सात्वे में शनदेव अक्री इस्थती में नोक जोक चलाते रहेंगे मन मुटाव चलता रहेगा हो सकता है कि कहीं आप पत्नी से दूर या पती से दूर यात्रा आदि पर भी चले जाएं इसकी भी संभावना बनती है बात अगर लव लाइफ की करें तो ब्रहश्पत्यूकी राहो के साथ पंचम से छठे बैठे हुए हैं ये इस्थती बड़ी दुरू हो है बनते हैं मोर दैन नैंटी परसेंट आपको इस पर ध्यान देने की आवश्यक्ता है जितना दे सकते हैं उतना आपके लिए अन्कूलता रहेंगे स्वास्थ के मामले में माइगरेन पूरे माह परेशान करेगा डाइजेशन चोकी पंचमेश होकर के ब्रहश्पत पीडित रहेंगे चंद्रमा छठे में रहेंगे तो स्वास्थ हानी तो निश्चित है उपाय क्या करें हम बताएंगे आपको के भी और समझ में भी आएगा ग्रुप श्टडी आदी के लिए भी आप मित्रों के साथ कहीं बैठ सकते हैं और यह आपके लिए अच्छा अफसर देगा दिनांक चार ग्यारह उननिस तीस तारिक शुभ होंगे ब्यापार के लिए बात करें तो कन्याराशिवानों को बिजनस में रिस्क लेने की छमता विक्सित होती हुई दिखाई देगे बिजनस में रिस्क ले सकते हैं और बिजनस आपके लिए अच्छा परिडाम भी दिखाएगा हर कदम पर आपको आपसर भी देगा और बिजनस का लाव आपको मिलेगा प्राइवेट सेक्टर की स्थति थोड़ी से उतार चड़ाव भरी है प्राइवेट सेक्टर में बहुत अच्छा परिडाम नहीं है कई तरह की समस्याएं हो सकती है सरकारी छेत्र में आपके लिए खूब सुधार होगा दिरांक 11-24 गवर्मेंट सेक्टर में कुछ विशेश लाव के आउसर बरेंगे दामपत्य जीवन कन्याराशी ठीक जा रहा है संतान का सुख इस महीने प्राप्त होगा बच्चे के लिए सोचा जा सकता है हलाकि अधिमास है दामपत्य जीवन मनमुटाव से बाहर आपको निकालेगा लव लाइफ थोड़ा सा उतार चड़ाओ है लेकिन आप उस पर अंकुष लगा सकते है स्वास्त के मामले में देखा जाए तो माइग्रेन और किड्नी की समस्या हो सकती है पेट से भी कुछ परेशान रहेंगे पंचम का चंद्रमा होने के कारण प्रियोग बताऊंगा मैं लेकिन आई अब हम तुला राशी की बात कर लेते हैं अगस्त दो हजार तेईस तुला राशी तुला वालों के लिए अगस्त दो हजार तेईस का महीना चतुर्थ के चंद्रमा के कारण पढ़ाई से विमुक्ता दिखाएगा सिक्षा पर प्रभाव पढ़ रहा है मन नहीं लगेगा पढ़ाई में खूब मैटर इधर उधर के आपको परिशान करेंगे ब्यापार लेकिन अच्छा है बिजनस में आप जितना चाहें गती ले सकते हैं ब्यापारिक उतार चड़ाओ से मुक्ती मिलेगी मन प्रशन रहेगा बिजनस में कुछ बड़ा करने का आउसर मिलेगा प्राइवेट सेक्टर में जॉब कर रहे हैं अगर आप तो और आपकी राश्यतुला है 9, 22 और 26 तारिक नई नवगरी की संभावना है जहां कर रहे हैं वहां महिला बॉस के साथ तालमिल बिठाने की प्रयास में लग जाई है सरकारी छेत्र वालों को आउट आप टरन प्रमोशन यात्रा से लाव सुखद लाव बिदेश भेजे जा सकते हैं काम आपके बनेंगे आपका दबदबा कायम रहेगा दामपत्य जीवन तुलाराशी सौतन संताप इस महिने में मिलेगा तुलाराशी की महिलाओं को अपने पती पर निगाह रखे इधर उधर भटकाव न देखाएं समय दे रिष्टों में अंतरंगता लाएं दिरांक 11, 19, 24 और 30 तारिख साउधान रहने का है लव लाइफ बहुत संतुलित रहेगा कहीं कोई कमी नहीं इन फैक्ट तीन चार और रिष्टे करीब आ सकते हैं स्वास्थ के मामले में हर्ट की प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा शुगर भी परेशान कर सकता है चर्चा कर लेते हैं ब्रिष्चिक राशी की उपाय हम बताएंगी पहले ब्रिष्चिक की बात कर लेते हैं यहां अनुकूलता अपने आप आपको प्राप्त हो रही है समय के साथ कदम बढ़ा रहे हैं और आप कई प्रकार से शुबता प्राप्त करेंगे ब्रिष्चिक राशी वालों को मानस्रिक प्रशनता के साथ कदम बढ़ाने का अवसर मिलेगा चंद्रमा एक अगस्त को तृतिय भाव में रहने के कारण अगस्त का महीना थोड़ा सा सुर्वाती समय में आलस से भरा रहेगा लेकिन चबरदस्ती चंद्रमा मेहनत तो कराएगा तो पढ़ाई आपकी ठीक है पढ़ाई में कहीं कोई रुकावट नहीं है ब्यापार थोड़ा उतार चढ़ा भरा रहेगा रिस्क लेंगे लाब होगा बिजनस में कोई दिक्कत होगी नहीं खास तोर पर 16-17 अगस्त के बाद शुर्वाती समय में 5-11 तारिक को इस बीच में बड़े लें दिन थम जाईएगा प्राइविट सिक्टर में प्रमोशन 13-14 के बाद संभव है सरकारी छित्र में सुधार लाने का प्रयास तफल होगा गवर्मेंट सिक्टर आपके लिए अच्छा है बाधाओं से बंधनों से मुक्ति के योग बनेंगे काम में मन लगेगा चिंताओं से मुक्ति मिलेगे लव लाइफ पे उतार चड़ाओं के साथ दिरांग 5, 9, 13, 19 और 26 तारिख नए प्रिपोजल के है स्वास्त के मामले में हर्ट की प्रॉब्लम, आँख की समस्या, पेट की समस्या हो सकती है अब बात कर लेते हैं सिंग, कन्या, तुला, व्रिष्चिक वाले अगस्त को शुब करने के लिए उपाय क्या करें तो भजा प्राताष्टान के बाद देवी कवच का पाठ आप अभश्य कर लीजेगा और किसी छोटे बच्चे को हर रोज कुछ न कुछ अपने हाथों से खाने पीने के लिए देते रहेगा आज किस खासंक में इतना ही नाकपुर, रायपुर, इंदौर, मुंबई, पुने, अहमदाबाद, जैपुर, गाजियाबाद, आदिश शहरों में अगस्त महीने में आप हमसे मुलाकात कर सकते हैं इन शहरों में आप जब भी मिलना चाहें तारीखे स्क्रीन पर देखें और कार्याले के नंबर पर वाट्स अप करें अनुमत दीजेगा अपना बहुत ख्याल रखें अगले वीडियो में बताएंगे हम धनुमकरकुम्भ और मीन वालों के लिए अगस्त कैसा बीतेगा और मत दीजेगा नमस्कार शेरादे अचार्य आचार्य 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 विश्व प्रसिध जोतिशाचार संतोश संतोश जी ने अपने तेरह वर्षों के कठो रिसर्च के बाद आप सब के खुशाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार ग्रहदीब समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीब आप सब के जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है कैसी भी दशा कैसा भी ग्रहों का हो दुश प्रभाव बस एक ग्रहदीब आप के जीवन को भर देगा खुशियों से हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीब जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रहदीब व्यापार के लिए बुद् लक्ष्मी कर्ज कोट विवाद मंगल ग्रहदीब मॉडलिंग और एक्टरस बनने के लिए शुक्र ग्रहदीब तो अगर आपको भी खुशियों की चाहा है मंगवाईए अपना खास ग्रहदीब दीप एक खुशियां अनेक लुश खुश्य खिवादीब खुश्य लग्रह झान अनुर देख लादी खुश्य